जोतिश के अनुसार कई बार लोगों को कई परिशानियों से बचने के लिए 11 मुखी रुद्राग्ष धारन करने के लिए कहा जाता है आपको बता दें कि इसे धारन करने से या घर में रखने से सभी कामों में सफलता प्राप्त होती है साथ ही आपके सभी काम बिना किसी विगन और बाधा के पूरे होने लगते हैं आपको बता दें कि 11 मुखी रुद्राग्ष को सुख और सम्रिद्धी का कारक बताया जाता है इसे धारन करने से या फिर घर पर रखने से सिध्धी प्राप्ती होती है काम में सफलता मिलती है यहाँ पर हम आपको ये भी बता दे कि महाशिव पुरान के अनुसार ग्यारा मुखे रुद्राक्ष को अपनी सिखा यानि बालों में बांधने से या गले में धारण करने से उच्चपद की प्राप्ती होती है विक्ती राजा के समान सुख भोगता है इसी के साथ आपको यहाँ पर यह भी बता दें कि अपना खुद का बिजनस करने वाले वेपारियों को भी ग्यारा मुखी रुद्राक्ष पहनने की सलाह दी जाती है ग्यारा मुखी रुद्राक्ष उनके लिए बहुत जादा फलकारी बताया जाता है जो लोग अपना बिजनस करते हैं ऐसा करने से बिजनस में उन्हें लगातार फाइदा ही फाइदा मिलता है इसी के साथ आपको ये भी बता दें कि 11 मुखी रुदराक्ष पहनने से सभी परिशानिया दूर हो जाती है जीवन में धन का आगमन शुरू हो जाता है जोतिश के नजरीय से तो इसके कई फायदे हैं ही लेकिन उसी के साथ स्वास्ते के नजरीय से भी 11 मुखी रुद्राक्ष के कई फायदे हैं दूर हो जाती हैं और आपको बता दे स्वास्ते की द्रिश्टी से 11 मुखी रुद्राक्ष बहुत ज़्यादा फायदे मंद बताया गया है अगर आपको स्वास्ते संबंदी कोई परिशानी है तो आप किसी विशेशग्य की सलाह लेकर ग्यारा मुखी रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं निक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल से आर्थिक रिपोर्ट